हेलो स्टूडेंट, हम लोग प्रीवियस वाले लेक्चर में लॉन्ग क्वेश्चन डिस्कस किए थे, उसमें क्वेश्चन नंबर 15, 16, 17 तीन क्वेश्चन कर चुके थे, ठीक है, डिस्कस। के मैप का कुछ डिस्कशन हुआ था, 50% डिस्कशन हुआ था, 50% बचा हुआ था। तो हम इसको शुरू से आज इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और मॉडल सेट का जो क्वेश्चन है वो आपका लेक्चर 1, लेक्चर 2, लेक्चर 3 इस तरह करके डाला हुआ है। कंप्लीट मॉडल सेट 1 का कंप्लीट लेक्चर यूट्यूब पे अपलोड किया हुआ है, आप उसको मॉडल सेट 1 लेक्चर 1, मॉडल सेट 1 लेक्चर 2 के नाम से वो है अपलोड किया हुआ, आप उसको वन बाय वन देख सकते हो। समझ में आया? तो हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर 17 तक डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 18। देखो क्वेश्चन नंबर 18 का भी कुछ पोर्शन डिस्कस किए थे इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में, <laughs> लेकिन अभी इसमें अच्छे से समझोगे, शुरू से बता रहे हैं। देखो क्वेश्चन ये बोल रहा है, obtain a simplified form for the following Boolean expression using K map. मतलब जो दिया हुआ है वो फॉलोइंग एक्सप्रेशंस जो है आपका नंबर वो दिया हुआ है, इसका के मैप डिजाइन करना है। तो ये के मैप इसका किस तरह से बनेगा, तो ये नंबर को आपको पहले दिमाग में रखना पड़ेगा, उसके बाद इसके ऊपर मैपिंग हम लोग बनाएंगे, ठीक है। तो देखो 0 1 2 4 5 ये नंबर है, 0 1 2 4 5 3 मिसिंग है, ठीक है। देखोगे इसमें ये है K map F F A comma B comma C comma D equal to sigma 0 0 comma 1 comma 2 comma 4 comma 5, ये नंबर है। और भी नंबर ले लेते हैं, ये क्वेश्चन में नंबर दिया रहेगा, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग मैप को बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो क्वेश्चन है वो है आपका 0 1 2 4 5 7 8 9 10 7 8 9 10 11 11 11 14, ये है 11 14 14, ये है। समझ में आया? इसमें जो है चार वेरिएबल दिया हुआ है, F A comma B comma C comma C comma D sigma 0 1 2 4 5 7 8 9 10 11 14, ये नंबर दिया हुआ है। इसको एक बार और हम लोग आ, मिला लेते हैं, नहीं तो पैटर्न जो मैपिंग बनेगा वो गलत भी हो सकता है। 0 1 2 4 5 7 8 9 10 11 और 14 है, ठीक है।
नाइन ले चुके। अब हम लोग मैपिंग बनाते हैं। तो कल फॉर्मूला बताए थे कल वाले लेक्चर में कि टू दी पावर एन इसका फॉर्मूला होता है। एन जो है नंबर ऑफ वेरिएबल्स को रिप्रेजेंट करता है, तो नंबर ऑफ वेरिएबल्स फोर है, ए बी सी डी। तो टू पे पावर कितना होगा, फोर। तो टू को कितना टाइम्स हम लोग इंटू करेंगे, फोर टाइम्स। तो फोर टाइम्स इंटू करोगे तो सिक्सटीन आएगा, मतलब सिक्सटीन सेल्स बनेगा। तो इसका सॉल्यूशन क्या है ये समझना है। सॉल्यूशन देखो इस तरह से हम लोग मैपिंग बनाते हैं। ये है, ऐसा मैपिंग बनाएंगे, ये मैपिंग है, और इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ए बी सी डी। ये हो गया zero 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 one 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 zero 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 one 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 zero, ये लिख लिए। के मैप में रूल है, अगर सिग्मा दिया हुआ है तो सिग्मा जो है वो एस ओ पी को रिप्रेजेंट करता है, सम ऑफ प्रोडक्ट। तो देखो इसमें जो वेरिएबल का वैल्यू जीरो है उस पे नोट लगाएंगे, और जिसका वैल्यू वन है उस पे नोट नहीं लगेगा। जैसे देखो यहाँ ए का वैल्यू जीरो, बी का वैल्यू जीरो, तो हम लोग लिखेंगे ए नोट बी नोट, ये लिखेंगे। यहाँ देखो ए का वैल्यू जीरो, बी का वैल्यू वन, तो क्या लिखना है, ए नोट बी, ये लिखेंगे। दोनों का वन वन है तो ए बी, यहां पे देखो ए बी नोट, ये हो गया। इसमें देखो सी का जीरो डी का जीरो, तो क्या लिखेंगे, सी नोट डी नोट, यहां सी नोट डी, क्योंकि जीरो है ना, सी का जीरो और डी का वन। इसमें सी डी, इसमें सी डी नोट, ये लिखेंगे। कल काउंटिंग करने बताए थे, तो इसका काउंटिंग होगा zero one three three two four five seven six eight nine eleven ten twelve thirteen fourteen fifteen fourteen, ये हो जाएगा। अब इस सेल को हम लोग फिल करेंगे। कैसे हम लोग इसका नंबरिंग काउंटिंग करते ये बताए थे ना। जैसे देखो यहाँ थर्टीन कैसे आया, तो यहाँ से देखो वन वन है, वन वन और ऊपर से जीरो वन। अब ये बाइनरी नंबर है तो इसको हम लोग को चेंज करना है, वन वन जीरो वन। इधर से राइट से काउंटिंग वन से स्टार्ट करेंगे, वन वन का डबल टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट, जीरो वाला नंबर कट जाएगा आठ और चार, बारह और एक, तेरह। तेरह आ जा रहा है ना? तो इस तरह से सबका बाइनरी नंबर, सब जितना भी बॉक्स सेल बना हुआ है, अगर सबका बाइनरी नंबर को, सभी सभी सेल के बाइनरी नंबर को अगर आप डेसिमल में चेंज करोगे तो वो जो नंबर आएगा वही इसका काउंटिंग होगा। समझ में आया? देखोगे इसमें ये है। अब हम लोग इसका मैपिंग बनाते हैं, तो मैपिंग किस तरह से बनेगा ये समझना है। देखो पहले जीरो है तो जीरो वाले सेल को वन से फिल करेंगे, उसके बाद वन है, वन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, टू है, टू के सेल को वन से फिल करेंगे, फोर, फोर के सेल को वन से फिल करेंगे, फाइव, फाइव वाले सेल को वन से फिल करेंगे, सेवन, सेवन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, उसके बाद क्या है एट, तो एट वाले सेल को वन से फिल करेंगे, एट है ना, तो एट वाले सेल को वन से फिल करेंगे, नाइन है, नाइन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, टेन है, टेन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, इलेवन है, इलेवन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, और फोर्टीन है तो फोर्टीन वाले सेल को वन से फिल करेंगे, फोर्टीन वाले सेल को वन से फिल करेंगे। ये आया पॉइंट समझ में। अब इसका मैपिंग बनाएँगे। देखो पहले मिला लो, जीरो को वन से फिल किए, वन वाले सेल को वन से फिल किए, टू वाले सेल को वन से फिल किए, फोर वाले सेल को वन से फिल किए, फाइव वाले सेल को वन से फिल किए। मतलब जितना नंबर यहाँ दिया हुआ है सभी सेल को हम लोग वन वन से फिल किए, ठीक है। अब इसमें हम लोग को देखना है कि इसका मैपिंग किस तरह से बन रहा है। तो आप लोग को के मैप में बताए थे कि के मैप में जो होता है, जब आठ सेल मिलता है एक साथ तो ऑक्टेट बनता है, चार सेल मिलता है तो क्वाड बनता है, और दो सेल मिलता है तो पेयर बनता है। तो सबसे हाई प्रेसिडेंस किसका होता है? तो सबसे ज्यादा प्रेसिडेंस जो होता है वो होता है ऑक्टेट का। अगर आप मैपिंग बनाए हो और उसमें ऑक्टेट बन रहा है तो आपको क्वाड नहीं बनाना है, पहले ऑक्टेट ट्राई करना है। अगर ऑक्टेट नहीं बनेगा तब आपको क्वाड बनाना है, और क्वाड भी नहीं बनेगा तो आपको पेयर बनाना है, और पेयर भी नहीं बनेगा तब उसको आपको सिंगल छोड़ना है। समझ में आया? अब देखो ये मैपिंग है, ये इसका हम लोग बनाते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या-क्या बनता है। तो देखो ये चार एक साल एक साथ है ना, तो इसका मैपिंग बन गया, ठीक है। ये हो गया आपका quad number one, quad one, quad one ये हो गया। उसके बाद नीचे में देखो ये भी बन रहा है, तो इसको भी बना लेते हैं। ये जो है ये जो है ये भी बन रहा है क्या, क्वाड, ये क्वाड बन रहा है, ये हो गया क्वाड नंबर टू, टू। इसमें देखो एट जे एट जे भी बन रहा है, देखो ये वाला, ये कॉर्नर, दूसरा कलर ले लेते हैं, इसमें देखो ये कॉर्नर, ये कॉर्नर, ये कॉर्नर, साइड साइड ये बन रहा है, तो ये हो जाएगा आपका quad number three, quad number three, ये थ्री हो गया। अब आप इसमें समझोगे और कहीं देखो ऑक्टेट बन रहा है, नहीं बन रहा है, तो फिर अब हम लोग को बनाना है पेयर। तो देखो ये दो एक साथ मिलेगा और ये दो एक साथ मिलेगा, ओवरलैप करेगा, तो ये हो गया pair number one, pair number one, pair one, और ये है पेयर टू। दो पेयर बना और तीन क्वाड बना। अब हम लोग इसको वन बाय वन सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्वाड को सॉल्व करेंगे। तो देखो कभी-कभी क्या होता है ना कि स्टूडेंट नंबरिंग को भी वो याद कर लेता है कि सर पहले क्वाड नंबर वन काउंट किए फिर टू काउंट किए। तो देखो क्वाड आपको बनाना है, आप किसी भी क्वाड को नंबर वन नंबर टू मान सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे आपका मन है कि आप नीचे वाले क्वाड को वन पहले काउंट कर दिए तो कोई दिक्कत नहीं, आप किसी को भी नंबरिंग कर सकते हो वन टू थ्री फोर। नंबरिंग हम लोग इसलिए करते हैं ताकि पता चले कि कौन सा क्वाड को हम लोग सॉल्व किए हैं, समझ में आया। अब हम लोग इसको वन बाय वन सॉल्व करेंगे, तो देखोगे कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। ये तो हम लोग मैपिंग बना लिए। मैपिंग बनाने के बाद सबसे पहले क्वाड नंबर वन को सॉल्व करते हैं। क्वाड वन, क्वाड वन में कौन कौन सा सेल लिए हैं, तो जीरो है, वन है, four, five, zero one four five, ये है इक्वल टू, इक्वल टू जीरो में देखो क्या हो जाएगा, A naught B naught C naught D naught plus one है तो वन में क्या हो जाएगा, A naught B naught C naught D, ये हो गया, प्लस फोर है, फोर को देखो ए नॉट बी बी और सी नॉट डी, ये हो जाएगा, प्लस प्लस फाइव है, फाइव में देखो क्या हो जाएगा, फाइव में A naught A naught B और ऊपर से ले लो सी नोट डी, ये है। अब हम लोग को ये देखना है कि इसमें कौन कौन सा वेरिएबल है जो कॉमन है। तो देखो A naught A naught A naught A naught सब में मिल रहा है। ए नोट को देखो, ए नोट जो है वो सभी में मिल रहा है, A naught A naught A naught A naught, जो सब में कॉमन रहेगा उसी को लिखना है। तो ए नोट हम लोग लिख लेंगे, ए नोट, ये हो गया। उसके बाद देखो B naught B naught B B नहीं मिल रहा है, इसको नहीं लिखना है। C naught C naught C naught C naught सभी में है तो सी नोट को लिखना है। डी नोट डी ये तो नहीं मिल रहा है तो इसको छोड़ देना है। और हम लोग पहले से जानते हैं कि के मैप बनाते हैं और जब क्वाड आता है तो क्वाड दो वेरिएबल को रिमूव करता है, उसमें चार वेरिएबल है तो दो ही बचेगा। तो देखो चार था ना ऊपर में, रिमूव करके कितना आया, दो आया, ये पहला आया, ठीक है। अब हम लोग सॉल्व करेंगे क्वाड नंबर टू को। क्वाड नंबर टू को देखोगे, क्वाड टू, क्वाड टू में क्या क्या आ रहा है, एट नाइन टेन इलेवन, ये है इक्वल टू एट, एट वाले सेल में देखो क्या हो जाएगा, ए बी नोट, ये हो गया ऊपर से, C naught D plus nine वाला में देखो, नाइन में क्या हो जाएगा, ए बी नोट ऊपर से, सी नोट डी प्लस, फिर टेन में देखो A B naught C D naught plus eleven में देखो A B naught C D, ये हो जाएगा इक्वल टू। अब देखना है कि ये सब में कॉमन कौन कौन सा जा रहा है, तो ए ए ए ए कॉमन है तो ए लिख देना है, B naught B naught B naught B naught सब में है तो बी नोट लिखना है, C naught C naught C नहीं मिल रहा है इसको हटा देना, डी नोट डी नहीं मिल रहा है इसको हटा देना है। ये आया समझ में। अगला नेक्स्ट क्वाड को हम लोग सॉल्व करेंगे, क्वाड नंबर थ्री, थ्री को सॉल्व करते हैं तो थ्री में सब कॉर्नर में देखो जीरो एट टेन टू ये है, मतलब कौन कौन सा सेल ले रहे हैं, जीरो टू एट और टेन, ये सेल है इक्वल टू। इसमें देखोगे सबसे पहले जीरो वाले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, A naught B naught C naught D plus two, two वाले सेल में देखो A naught B naught C D plus, नीचे वाले सेल में देखो A बी नोट बी नोट और ऊपर से ले लो क्या, सी, सी नोट, दोनों पे नोट है ना, C note D note plus next 10 को लेना है तो 10 में क्या हो जाएगा, ए बी नोट और ऊपर से सी डी नोट, ये हम लोग ले लिए डी नोट इक्वल टू, इसमें देखो कि कॉमन क्या जा रहा है, तो ए नोट ए नोट नहीं जा रहा है, B note B note B note B note, B note सब में कॉमन है, सी नोट सी नहीं जा रहा, डी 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 यहां पे नोट होगा या नहीं, जीरो में, हाँ नोट तो है, ठीक है, C note C, C note C नहीं, डी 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 नोट, यहां पे देखो डी का जीरो है तो डी नोट तो होगा, ये ए बी नोट, देखो सॉरी इसमें इसको फिर से लिखते हैं, हाँ देखते हैं क्या हो रहा है। इसमें जो जो सेल हम लोग लिए हैं उस सेल के बारे में लिखना है, ठीक है। देखो जीरो लिए, टू लिए, वन लिए, एट लिए और टेन लिए, ठीक है। अब इसमें देखो क्या लिखना है, A note B note C note D note plus two के लिए A note B note C D note plus इसमें एट के लिए ए बी नोट, ठीक है, ऊपर से एट के लिए ऊपर C note D note plus ten के लिए ए बी नोट ऊपर से सी डी नोट। अब देखते हैं A note A note A A नहीं मिल रहा है, B note B note B note B note सब में मिल रहा है, B note, C note C नहीं मिल रहा है, D note D note D note D note सब में मिल रहा है, तो डी नोट हो जाएगा। ये इस तरह से लिखेंगे, दो हो गया रिमूव। अब हम लोग पेयर को सॉल्व करेंगे, तो pair number one, pair one, pair में क्या क्या है, फाइव सेवन है, पहला पेयर फाइव सेवन इक्वल टू, ठीक है, देखो फाइव है तो फाइव वाला में लिखो ए नॉट बी, ठीक है, ऊपर से C not D plus seven, A not B ऊपर से सी डी, ये हो गया इक्वल टू, देखो ए नोट ए नोट ये लिखे तो ए नोट मिल रहा है तो ए नोट लिख दो, बी बी मिल रहा है, C C note, C note C नहीं मिल रहा है, इसको छोड़ दो, डी डी मिल रहा है तो डी लिख दिए। आपको बताए थे कि पेयर जो है वो दो वेरिएबल को रिमूव कर, ए, एक को रिमूव करता है तो एक हटा दिया, चार था, एक को रिमूव कर दिया तो तीन बचा। अब हम लोग पेयर टू को सॉल्व करेंगे। पेयर टू, पेयर टू में क्या क्या है? पेयर टू में है आपका टेन और फोर्टीन, टेन फोर्टीन ये है, इसको सॉल्व करते हैं। तो टेन को पहले लेते हैं ए बी नोट और ऊपर से लेते हैं सी डी नोट प्लस फोर्टीन को, फोर्टीन में क्या हो जाएगा ए बी और ऊपर से सी डी नोट। अब देखो कि इसमें क्या क्या मिल रहा है, ए ए मिल रहा है, बी नोट बी नहीं मिल रहा है, सी सी मिल रहा है, सी लिख दो, और डी नोट मिल रहा है ये लिख दो। ये हो गया, पूरा सॉल्व कर लिए वन बाय वन। अब सबको क्या करना है, एक साथ मिला करके लिखना है, एक साथ, एक साथ मिलाना है सबको, ठीक है। जो भी आया है उसको एक साथ मिला लेना है। तो देखो एफ है ना, तो आपको लिखना है F A B C D comma D equal to, देखो पहले क्या आया है, ए नोट सी नोट, नीचे ए प्लस प्लस देना है, ठीक है, प्लस ए बी नोट यहां से plus B note D note plus नीचे देखो A note B D plus A C D note. ये फाइनल आंसर है, ये फाइनल आंसर को लिखना है। समझ में आया? ये दोनों पे नोट है, ठीक है, यही होगा आपका आंसर। इसको थोड़ा सा ये करते हैं, देखो क्या था, बी नोट और डी नोट ये है, इसको ऐसे लिखेंगे, ये हुआ आंसर। देख रहे हो के मैप कैसे बनता है, तो बहुत आसान है और ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स में आता है। इसको हम लोग सेम इसी तरीके से बनाएंगे, लेकिन मैपिंग अलग-अलग बन सकता है। तो आपको मेन फोकस करना है मैप पे, अगर मैप सही बना तो आपका सारा आंसर सही बन जाएगा, ठीक है। अब देखोगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसको आप लिख भी सकते हो, ये क्वेश्चन फाइव मार्क्स में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपका टेबल का क्वेश्चन है, ठीक है, टेबल वाला क्वेश्चन है, तो इसको समझना है कि इसमें क्वेश्चन क्या क्या बोल रहा है। बोल रहा है give the following teachers relation. Relation मतलब टेबल होता है, ठीक है, ठीक है, जो दिया हुआ टेबल है उस पर आपको ध्यान देना है। तो देखो इसमें क्या क्या दिया है, ऐसा क्वेश्चन जब आता है तो बहुत स्टूडेंट क्या करते हैं, टेबल बना देते हैं। सिर्फ देखो क्वेश्चन पढ़ते हैं, टेबल बना देते हैं। टेबल आपको बनाना नहीं है, इसमें कमांड लिखना रहता है। टेबल का कमांड जो क्वेश्चन है उसको पढ़िए, उसके आधार पर कमांड लिखिए और कंप्यूटर उसका रिजल्ट बताता है। मतलब आपको ऐसा कमांड लिखना है जो कंप्यूटर में रन करे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपको जो मन करे वो लिख दो तो हो गया, ऐसा नहीं लिखना है। बहुत स्टूडेंट जब हम लोग ये कॉपी देखते हैं तो उसमें देखते हैं कि टेबल बना दिया है, सब क्वेश्चन पढ़ पढ़ के टेबल बनाया हुआ। टेबल बनाना नहीं है, इसका कमांड लिखना है, ठीक है। देखो तो कमांड कैसे लिखेंगे, जब इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो पूरा टेबल बना रहेगा। इसमें देखो पहला कॉलम है नंबर, एनओ लिख करके डॉट दिया हुआ है, नंबरिंग क्या हुआ है, नेम, डिपार्टमेंट, डीओजे, डीओजे मतलब होता है डेट ऑफ ज्वाइनिंग, और सैलरी और जेंडर। जेंडर के लिए मेल के लिए एम लिया है कैपिटल एम, फीमेल के लिए एफ लिया हुआ है कैपिटल एफ। तो आपको <coughs> जब पूछेगा कि जेंडर के रिस्पेक्ट में रिकॉर्ड को पूछेगा तो आपको अगर बोला कि हमको उसी आ, हिंदी डिपार्टमेंट के सारे टीचर का इंफॉर्मेशन चाहिए लेकिन मेल टीचर होना चाहिए, तो बहुत student gender equal to male लिख देते हैं पूरा। नहीं, ये गलत है। अगर टेबल में पूरा मेल लिखा हुआ है तभी पूरा मेल लिखना है। एम लिखा हुआ है तो आपको एम लिखना है, एफ लिखा हुआ है तो आपको एफ लिखना है। समझ में आया? तो इस पे ध्यान देना है आपको। अब इसमें देखो क्वेश्चन एसक्यूएल में क्या है कि आप कैपिटल स्मॉल किसी में भी कमांड लिखो, आपका कमांड रन होता है। लेकिन जो कॉपी आपके चेक करेंगे उनको, उसको आप उनको कहीं से भी जगह ना दो कि मेरे मार्क्स को वो काटे। तो आपको क्या करना है उस केस में, आपको नोटिस करना है कि टेबल का जो कॉलम है वो कैसे लिखा हुआ है, जैसे लिखा हुआ है वैसा ही आपको लिखना है। जैसे देखो नंबर का एन कैपिटल है तो एन को कैपिटल में लिखना है, नेम का एन कैपिटल है तो एन को कैपिटल में लिखना है, डिपार्टमेंट का डी कैपिटल है तो डी को कैपिटल में लिखना है, डीओजे का सारा कैपिटल है, डीओजे तो सब कैपिटल में लिखना है, सैलरी का एस कैपिटल है तो एस कैपिटल लिखना है, बाकी सब स्मॉल, और जेंडर का जी कैपिटल है तो जी कैपिटल में लिखना है। बाकी देखो जितना नाम है सबका पहला लेटर कैपिटल है, नाम से रिलेटेड, ठीक है, और इसमें तो सब कैपिटल है। तो ऐसा कोई इशू नहीं है कि अगर क्वेश्चन पूछ दिया तो आप ऐसे नहीं बनाए तो एरर आ जाएगा, वो सब नहीं है, मैटर नहीं करता है, लेकिन उसको कहीं से जगह नहीं देना है। तो जैसे क्वेश्चन दिया है वैसा ही आंसर उसका करेंगे। समझ में आया? ये है। तो देखोगे अब हम लोग को ये पढ़ना है, मेन आंसर यहां से मिलता है, ठीक है। तो देखो इसमें आंसर क्या क्या आएगा। सो देखो पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है to select all the information of teacher in TRL department, मतलब टीआरएल डिपार्टमेंट के सारे टीचर के इंफॉर्मेशन को उसको चाहिए, ठीक है। तो हम लोग इसका कमांड कैसे लिखेंगे? आंसर वन, आंसर बता रहे, पहला क्वेश्चन का आंसर लिखना है एसक्यूएल सेलेक्ट, सेलेक्ट ये लिखेंगे, ऑल इंफॉर्मेशन बोलेगा तो एस्ट्रिक लगाना है, क्योंकि सेलेक्ट करने बोला है, सेलेक्ट रिट्रीव करता है डेटाबेस से डेटा को, सेलेक्ट एस्ट्रिक ऑल इंफॉर्मेशन बोलेगा तो asterisk from, from teacher, teacher relation से बोला है, रिलेशन मतलब टेबल है ना, टीचर वेयर कंडीशन डालना पड़ेगा, वेयर डिपार्टमेंट का डी कैपिटल था टेबल में, यहां क्या लिखा है वो छोड़ दो, टेबल वाला से देखना है, department, department equal to single quote में टीआरएल लिखा हुआ है, टीआरएल का सारा लेटर कैपिटल है टेबल वाले में भी, तो टीआरएल लिख देंगे सिंगल कोट, डबल कोट भी दे सकते हो, और लास्ट में सेमी कॉलन देना है। समझ में आया? ये पहला क्वेश्चन का आंसर है, इतना ही लिखना है। इसमें क्या होगा कि टेबल का जितना इंफॉर्मेशन है सब आएगा, लेकिन उसी का आएगा जो टीआरएल डिपार्टमेंट के हैं, बाकी का नहीं आएगा। जो हिंदी से हैं उनका नहीं आएगा, सोशोलॉजी से है उनका नहीं आएगा। तो ये है दूसरा का आंसर बता रहे हैं आपको। सेकंड क्या बोला है, the list the to list the name of female teachers in Hindi department, मतलब ये बोल रहा है कि सारे फीमेल टीचर का नाम चाहिए, लेकिन टीचर फीमेल भी होना चाहिए और उसका डिपार्टमेंट हिंदी भी होना चाहिए। ये दो दो कंडीशन डाल दिया है। अगर कोई मेल टीचर हिंदी डिपार्टमेंट में है तो उसका रिकॉर्ड नहीं आना चाहिए, सिर्फ फीमेल टीचर का रिकॉर्ड आना चाहिए। तो ये हम लोग इसका कमांड कैसे लिखेंगे, तो एसक्यूएल सेलेक्ट, जो कॉलम का नाम बोला है, ऑल इंफॉर्मेशन नहीं बोला है, एक कॉलम नेम का नाम बोला है, नेम, तो लिखेंगे name, name from, from teacher, teacher, teacher where, where, where क्या बोला गया है, जेंडर, जेंडर का जी कैपिटल था, जेंडर इक्वल टू फीमेल के लिए एफ लिया गया था, एंड दोनों का दोनों सही होना चाहिए, department, department equal to single quote में लिखेंगे हिंदी, क्या होना चाहिए, हिंदी होना चाहिए, और सेमी कॉलन। इसका कमांड इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर बताना है। थ्री में बोला है to list the all names of teachers with date of joining in ascending order, मतलब डेट ऑफ ज्वाइनिंग के साथ असेंडिंग ऑर्डर डिस्प्ले करवाना है टीचर के नाम को। तो क्या लिखेंगे, एसक्यूएल सेलेक्ट, सेलेक्ट नेम, नेम बोला गया है, name from, from teacher, from teacher, order by, order by DOJ, और असेंडिंग के लिए एस्क यूज करते हैं, नहीं भी करोगे तो ये बाय डिफॉल्ट असेंडिंग ऑर्डर में डिस्प्ले करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर, 4 में क्या बोला है, to display teachers name, department and salary of female teacher. नाम को बोला है डिस्प्ले करवाने, डिपार्टमेंट, सैलरी, लेकिन कौन सा टीचर का, फीमेल टीचर का, तो इसमें भी सेलेक्ट का यूज होगा। देखो एसक्यूएल सेलेक्ट, सेलेक्ट क्या क्या बोला गया है, name comma comma department, department comma salary, salary from, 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 इसमें आप देखोगे ऐसा हो गया। चलो इसमें आप देखोगे, चलो वहाँ तक आया था समझ में। अब काउंट करने बोला है, देखो चौथा नंबर का आंसर बता रहे थे, फोर्थ नंबर क्वेश्चन का, इसको बोर्ड में बता दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखो, बाकी तो समझ आ गया था, ठीक है। चलो ये आ गया ना कमांड, इसमें देखो ये लिखना था, अब यहाँ पे लिखना था सेलेक्ट, देखो इसमें लिखना ये था, 4 हो गया, अच्छा ये वाइट हो जा रहा है ना, यहीं पे लिख देते हैं, ठीक है। देखो select name, name department salary from teacher, क्या लिखेंगे, from teacher, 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 where, where, where जेंडर, जेंडर ना लिखना है, gender equal to female, female का दिखाना है, सेमी कॉलन। तो इस तरह से हम लोग लिख देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन समझ में आया। अब देखो इसमें क्या बोल रहा है, इसमें to count the number of teachers whose salary less than बीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड, जिसका सैलरी बीस हजार से कम है उसके रिकॉर्ड को हम लोग को दिखाना है, ठीक है। तो देखो कैसे उसको हम लोग ये करेंगे, इसका ऊपर क्वेश्चन नंबर वन को इरेज कर देते हैं, ठीक है। इसमें आप समझिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव है तो आपको लिखना है SQL select count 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 asterisk from from teacher teacher where where salary salary less than twenty thousand semicolon. जिसका सैलरी बीस हजार से कम होगा ये उसी के रिकॉर्ड को काउंट करेगा, लेस देन बोला इसलिए। समझ में आ गया स्टूडेंट। तो इस तरह से हम लोग कमांड को लिखेंगे, ठीक है। इस लेक्चर में मॉडल सेट वन पूरा कंप्लीट कर दिए, ठीक है। तो इसका आप कंप्लीट लेक्चर देखोगे तो मॉडल सेट वन, लेक्चर वन, लेक्चर टू, लेक्चर थ्री इस तरह से लिखा हुआ है, तो आपको वन बाय वन सभी क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें आप देखोगे पूरा का पूरा हम कंप्लीट आंसर बता चुके हैं, ठीक है। ये मॉडल सेट है, मॉडल सेट में सबका आंसर बता चुके हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट मॉडल सेट है। एक मॉडल सेट और है जो आपको बताएँगे, ये सारा MCQ model set one, lecture one, two, three, four, five सब बताया हुआ है। तो इसको आप अच्छे से देखोगे और इतना पढ़ लोगे तो बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएगा। एक मॉडल सेट और बताएँगे, दो मॉडल सेट जो है ना मेरा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दोनों में बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में मिलेगा, ठीक है स्टूडेंट। तो आज का क्लास हम लोग यहीं से यहीं पे खत्म करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम लोग मॉडल सेट टू के बारे में डिस्कस करेंगे, तो उसका भी लेक्चर आपको वन बाय वन दिया जाएगा। समझ में आ गया? Thank you.